Hello friends, Nidhi's cooking में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं suji chocolate cake. तो चलिए देख लेते हैं ये डिलीशियस cake कैसे बनता है। रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें एक ग्राइंडर के अंदर आधा Cup suji, आधा Cup आटा, आधे से थोड़ा Cup sugar लेंगे। शुगर आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से grind करेंगे और इसका बहुत ही थिन पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए, मिक्सिंग बाउल के अंदर हम इस पाउडर को डालेंगे। अब चलते हैं इसके अंदर और इंग्रेडिएंट्स को ऐड करने। हमें इसके अंदर डालना है आधा Cup dahi, आधा Cup oil, एक Cup से थोड़ा सा कम milk. इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका बहुत ही स्मूथ बैटर बनाकर तैयार करेंगे। oil और पानी को, oil के साथ पानी को और milk को ऐड करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, लेकिन जब इसको लगातार हम मिलाते रहेंगे, हिलाते रहेंगे तो बहुत ही अच्छा और स्मूथ बैटर बनकर तैयार होता है। ये देखिए, तीन मिनट तक जब मैंने इसको अच्छे से मिलाया है तो बहुत ही स्मूथ बैटर बन गया है। अब चलिए चलते हैं और इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स ऐड करने। यहाँ पर हम half tea spoon baking powder डालेंगे, one fourth tea spoon baking soda डालेंगे, तीन बड़े चम्मच कोको पाउडर। ये देखिए, कोको पाउडर जितना ज़्यादा होगा या कम होगा ये आपके टेस्ट पर डिपेंड करता है। एक teaspoon vanilla essence, vanilla essence totally optional है, आप चाहें तो डालिए नहीं तो नहीं। अब इसके अंदर हम तीन स्पून milk डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस बैटर की कंसिस्टेंसी बहुत ही स्मूथ होनी चाहिए, ना तो ज़्यादा रनी और ना ही ज़्यादा थिक होना चाहिए। ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो इसका बैटर बहुत ही स्मूथ बनकर रेडी हुआ है। कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी ही होनी चाहिए। अब हम एक बर्तन लेंगे जिसके अंदर हमें cake बनाना है। यहाँ पर हमने कुछ बूंदें oil की डाली है, इसको अच्छे से स्प्रेड करेंगे ताकि cake नीचे चिपके नहीं। इसके ऊपर हम बटर पेपर भी लगाएंगे। बटर पेपर के ऊपर भी कुछ बूंदें हम oil की डालेंगे और अच्छे से स्प्रेड करेंगे। अब इसके ऊपर हम अपने cake के बैटर को डालेंगे। और चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अब इसके ऊपर हमें ब्रेड crumbs डालने हैं। ब्रेड crumbs डालना टोटली ऑप्शनल है। ब्रेड क्रम्स से एक बहुत ही अच्छा और क्रंची फ्लेवर ऐड हो जाता है, जो कि देखने में और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए, अब चलते हैं कुकर की तरफ। कुकर के अंदर पहले एक छोटा बर्तन रखेंगे। इसके ऊपर हम अपने cake का बैटर रखेंगे।
कुकर के ढक्कन को लगाएँगे, उसकी सीटी और रबड़ निकाल देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर कुकर को 40 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 30 मिनट के बाद एक बार मैं चेक कर रही हूँ। ये देखिए cake अभी नहीं पका। 10 मिनट्स के बाद मैं इसको फिर से चेक करूँगी। ये देखिए 10 मिनट के बाद मैं अब चेक कर रही हूँ। cake बनकर रेडी है। चलिए इसको कुकर से बाहर निकालते हैं। 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ेंगे ताकि हल्का ठंडा हो जाए। ये देखिए 10 मिनट के बाद अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। नाइफ़ से पहले चारों तरफ थोड़ा सा स्पेस बनाएंगे ताकि ये इजीली बाहर निकल आए। ये देखिए cake बाहर निकल गया। अब हम इसका बटर पेपर हटा लेते हैं। ये देखिए देखने से ही पता लग रहा है cake कितना अच्छा और जालीदार बना है। cake जितना ज़्यादा जालीदार होता है उतना ही सॉफ्ट होता है। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी cake बनकर तैयार हुआ है। अब हम चलते हैं इसके ऊपर चॉकलेट को लगाना। मैंने यहाँ पर डबल बॉइलिंग प्रोसेस से चॉकलेट बना ली थी और यहाँ पर मैं इसको cake के ऊपर लगा दूँगी। ये देखिए cake कितना अच्छा लग रहा है। ये देखिए बहुत ही डिलीशियस cake बनकर तैयार है। अगर आप चाहें तो इसको वाइट चॉकलेट से भी Garnish कर सकते हैं। मैं दिखा देती हूँ एक बार। मैंने यहाँ पर वाइट चॉकलेट के लिए मिल्की बार चॉकलेट का यूज़ किया है और ये cake देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाली मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।